अगर आप Bihar board क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो तो हम आपके लिए लाए हैं काफ़ी महत्वपूर्ण न्यूज़, जो सभी विद्यार्थी जानना चाहते हैं कि थ्योरी में पास होने के लिए कितना प्रतिशत मार्क चाहिए और प्रैक्टिकल में भी पास होना क्या ज़रूरी होता है। तो आप लोग आज की वीडियो में जानेंगे कि प्रैक्टिकल में भी पास होना ज़रूरी होता है, तो प्रैक्टिकल का कितना प्रतिशत मार्क चाहिए पास होने के लिए और थ्योरी का कितना प्रतिशत मार्क चाहिए पास होने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar board intermediate result regulation. तो चलिए, आपको जितने भी सब्जेक्ट हैं, all subject in theory minimum thirty percent each subject, यानी आपको जितने भी सब्जेक्ट हैं उसमें पास होने के लिए कम से कम जो है कि तीस प्रतिशत मार्क चाहिए, तभी आप पास करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर, और यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रैक्टिकल पोर्शन चालीस प्रतिशत इन ईच सब्जेक्ट, यानी प्रैक्टिकल में पास होने के लिए आपको चालीस प्रतिशत मार्क चाहिए। तो हम आपको बताते हैं, जैसे मान के चलिए कि आपका सब्जेक्ट फिजिक्स है, तो ट्वेल्थ में फिजिक्स एक सौ मार्क के होते हैं, जिसमें आपको हो गया कि सत्तर मार्क का आपका होता है कि थ्योरी होता है और तीस मार्क का आपका प्रैक्टिकल होता है। तो यहाँ पर जो आपको सत्तर मार्क का थ्योरी पेपर होता है, तो इसका आपको तीस प्रतिशत मार्क चाहिए। तो तीस बटे क्या हो गया, एक सौ सत्या इक्कीस, यानी सत्तर मार्क में आपको इक्कीस मार्क लाना होगा पास होने के लिए। अगर सत्तर मार्क में इक्कीस मार्क आ गया तो आप जो है कि पास हैं। और वहीं प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल जो तीस मार्क की होती है, तो देखिए तीस का जो है कि आपको चालीस प्रतिशत पास होने के लिए चाहिए। तो चालीस बटे क्या हो गया, एक सौ, ये शून्य कट गया। अब देखिए चार तिया बारह, यानी तीस मार्क के प्रैक्टिकल में आपको बारह मार्क चाहिए पास होने के लिए। तो इस प्रकार से आपको जो है कि जिस विषय में आपका प्रैक्टिकल है तो उस विषय में आपको इक्कीस प्लस बारह यानी तैंतीस मार्क चाहिए आपको पास होने के लिए, तभी आप पास होंगे। तो वहीं देख सकते हैं नीचे में वही दिया गया है। फर्स्ट डिवीजन के लिए हम बात कर ले तो तीन सौ मार्क सभी जानते हैं, सेकेंड डिवीजन के लिए दो सौ पच्चीस मार्क। उसके पश्चात अच्छा डिस्टिंक्शन देखिए, तो देव distinction will be awarded on score of पचहत्तर प्रतिशत मार्क इन एनी सब्जेक्ट, यानी डी आपको उसी सब्जेक्ट में लगेगा जिसमें आप पचहत्तर प्रतिशत मार्क लाएंगे। पचहत्तर मार्क यानी पचहत्तर मार्क जिस सब्जेक्ट में आपको रहेगा उसमें देखिएगा कि इंटर में डी लग जाएगा। तो उसी प्रकार से यहाँ पर देख सकते हैं समझाया गया है कि तैंतीस मार्क आपको जो है कि प्रैक्टिकल विषय में वाले विषय में पास होने के लिए चाहिए। तो वही नियम, यही नियम लागू होता है मैट्रिक के स्टूडेंट के लिए भी। तो यानी जो भी स्टूडेंट मैट्रिक का, जैसे उनको बीस मार्क का जो है कि साइंस में प्रैक्टिकल होता है तो इसका चालीस प्रतिशत मार्क चाहिए। तो चालीस बटे आपको क्या हो गया, एक सौ, ये कट गया, यानी मैट्रिक वाले स्टूडेंट को आठ मार्क चाहिए प्रैक्टिकल वाले विषय में पास होने के लिए। वहीं अस्सी मार्क का जो उनका सब्जेक्टिव होता है, सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव मिला करके, तो इसका तीस प्रतिशत यानी तीस बटे एक सौ, ये दोनों शून्य काट दीजिए, अड़तिया चौबीस, तो चौबीस आठ बत्तीस, तो मैट्रिक में पास होने के लिए बत्तीस मार्क चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं कि डिस्टिंक्शन जो लगता है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि डिस्टिंक्शन जो है कि जिसको भी पचहत्तर प्रतिशत मार्क आता है उसी को उस सब्जेक्ट में डी लगता है। तो फाइनली आप लोग जान चुके हैं कि डिस्टिंक्शन कब लगेगा, यानी डी कब लगेगा, तो आप जब पचहत्तर प्रतिशत मार्क लाएंगे, पचहत्तर मार्क या एबव इनसे। तो Bihar board से संबंधित रिजल्ट से संबंधित जानकारी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।